दोस्तों, फेस वॉश से साबुन से तो हम चेहरा हमेशा धोते हैं, क्या आपने कभी बेसन से चेहरा साफ किया है? तो आज मैं आपको बताती हूँ कि बेसन एक बहुत अच्छा नेचुरल एक्सफोलिएटर है, डीप क्लिनजर है, जो आपके चेहरे की गहरे से सफाई करता है, आपके चेहरे पर ग्लो लाता है। तो अगर आपने अभी तक भी अपने चेहरे को बेसन से नहीं धोया है कभी भी, तो आज मैं बता रही हूँ कि किस तरीके से आपको बेसन को अपने फेस वॉश की तरह इस्तेमाल करना है। मिनटों में ही जो आपके चेहरे को धोते ही ऐसा ग्लो लाएगा कि आप भी बेसन को यूज़ करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। तो चलिए मैं बताती हूँ कि किस तरह से आज आपको बेसन से चेहरा साफ करना है। सबसे पहले आपको चाहिए दो चम्मच बेसन, इसे आप बॉडी पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करना है एक बड़ा चम्मच दही का। खट्टा दही होगा तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी नहीं है तो किचन हल्दी का इस्तेमाल कर लेंगे और इसको इस तरह से मिक्स करके एक पेस्ट के फॉर्म में ले आएंगे। कभी भी जब भी आपको फेस अपना ऑयली लगे, चिपचिपा लगे, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा क्लिनजर और फेस वॉश है। ऑयली स्किन वालों के लिए तो ये वरदान होता है, क्योंकि इसमें पावर होती है ऑयल को एब्जॉर्ब करने की। तो ये आपकी स्किन पे इतना ज़्यादा इफेक्ट शो करेगा। अगर आप कभी नहीं ट्राई किया है तो ज़रूर ट्राई करिएगा। तो जो लेप तैयार किया है हमने, इसको आपको अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। दोस्तों, बेसन की बात करें तो आज नहीं, बचपन से लेकर शादी होने तक अगर ग्लो की बात आती है तो बेसन ही एक ऐसा ऑप्शन है जो हर किसी के दिमाग में आता है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो इस तरह से पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है और इसको आपके जिस अकॉर्डिंग आपके पास टाइम है उतनी देर के लिए आपको इसको चेहरे पर छोड़ना है। अगर आपको जल्दी है तो सिर्फ पाँच मिनट के लिए इस तरह से रहने दीजिए और अगर आपके पास टाइम है तो इसको सूखने तक के लिए आप छोड़ सकते हैं। दोस्तों, बेसन इतना डीपली आपकी स्किन की सफाई करता है और जो दही हल्दी का इस्तेमाल किया है हमने इसके साथ, वो इसके पावर को बढ़ा देते हैं। तो इसको मैंने ड्राई होने तक रख लिया है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको जल्दी धो सकते हैं। अब धोना किस तरह है, आपको हाथ में पानी लेकर मसाज करते हुए इसको वॉश करना है। जिस तरह से हम किसी भी फेस वॉश को इस्तेमाल करते हैं, अपने फेस पे रब करते हैं, उसके बाद पानी से वॉश करते हैं, सेम प्रोसेस हमें यहाँ अप्लाई करना है। हाथों में पानी लेके इसको मसाज करना है और वॉश कर लेना है। बट यहाँ पर हमें फोम जैसा कुछ नहीं मिलेगा जैसा कि केमिकल वाले फेस वॉश में मिलता है, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ें हैं। और देखिए ज़बरदस्त रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं, तो ट्राई ज़रूर करिए इसको। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह के वीडियो के लिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.